बिहारी गंज प्रखंड के सेखपूरा गों में जनदिकार पार्टी के कारे करता एवं ग्रामिनों के द्वारा धिकार दिवस मनाया गया देखिए यहरी पोर्ड प्रखंड के सक्पूरा गौं में हम सभी जनादिकार पार्टी के शाथी एवं ग्रामिन भुजुर्ग सभी लोग जो आज बैठे हैं वो इसलिए बैठे हैं कि बिहार सरकार के खिलाब हम लोग आज दिक्कार दिवस मना रहे हैं हमारे आदरनी अनेता जननायक श्री पप्पू यादव जी को जो मानव सेवा में लगे हुए थे जो हर एक गड़ीब को खाना हर एक बिमार को ऑक्सीजन दबाई पैसे से मदद कर रहे थे शमसान घाट जा रहे थे तो सरकार को लगा कि हमारी किरकिरी हो रही है हमारी पोल खुल जाएगी और सरकार 32 साल पुराने केस में हमारे आदरनीय नेता को जेल में बंद कर दिया गया हमारे आदरनीय नेता का यही कसूर था कि राजी परताब रूडी जो बीजेपी के सांसत थे उनके यहां पच्चासों एंबूलेंस उनके घर में छुपा के रखा हुआ था जो इस एंबूलेंस से बालू ढोया जा रहा था कुछ नेतारों ने तो बताया कुछ एंबूलेंस से सराव कारोबार हो रही थी उसका उजागर करना ही हमारे नेता के लिए बहुत बड़ा गुना हो गया क्या इसलिए हम लोग आज सहिखपूरा में बैठे हुए है ऐसी सरकार पर धिकार है थू है जो इस तरह मानव के सेवा करने वाले इंसान को जैल में बंद कर दिया जाता है हम लोग नितीश सरकार से, अब तो माँण की बात नहीं, अब तो आवान की बात नहीं अब हम लोग जो है सीडा चेताबनी दे रहे हैं, कि आप पपू यादब को रिहा कीजिए अन्न था अब जो है, कोई करना महामारी का, हम लोग को भै और डर नहीं रहेगा हम लोग गाउं के जितने भी ग्रामीन हैं पिहार के सभी अब रोट पे उतर जाएंगे जब रोट पे उतर जाएंगे फिर आपका मुश्किल बढ़ेगा इसलिए हम आपको चेताबनी दे रहे हैं दिक्कार कर रहे हैं कि आप पपू यादव को जल्द से जल्द रिहा करें पपू यादव जिन्दावाद नितीज सरकार मुर्दाबाद नितीज सरकार मुर्दाबाद नितीज तुम सर्म करो नितीज सरकार पे धिक्कार है नितीज सरकार होस में आओ